तो हेलो फ्रेंड्स, आ गया मैं एक और न्यू वीडियो के साथ। तो अभी जो सीएस का सीरीज़ चल रहा था ना, वो तो ग्रैंड मास्टर लगने के बाद ही जस्ट बंद हो चुका था, समझ लो। अब यहाँ पे ना जब मैंने अपने प्रोफाइल को देखा ना तो एक बार चेक किया तो कुछ कुछ चीज़ें मेरे को अधूरा सा लगा भाई। यहाँ पे मेरा बीआर में ग्रैंड मास्टर ही नहीं है, यहाँ पे देख सकते हो आठ हज़ार स्कोर है। और उसके साथ ही साथ मेरे पास एक भी वेपन ग्लोरी टाइटल्स इंडिया का नहीं है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो स्टेट का बस है, वो भी बस तीन ही है यार। जबकि एक टाइम का मैं एक सीजन में सबसे ज़्यादा वेपन ग्लोरी टाइटल्स का एक रिकॉर्ड बनाया था, जो कि मेरे ख्याल से अभी तक कोई बीट नहीं कर पाया है। मेरे से ज़्यादा एक सीजन में किसी भी प्लेयर ने वेपन ग्लोरी टाइटल्स नहीं किया है। अब यहाँ पे जो आप टाइटल्स देख रहे हो ये तो करेंट सीजन का है। यहाँ पे मैं ऑल सीजन करूंगा तो यहाँ पे देख सकते हो वन टू थ्री तीन गन में मैं टॉप वन कर चुका हूँ ऑलरेडी। बाकी एम टेन और M four A one plus ये ट्रोगन, ये सब गन में भी मैं टॉप टू टॉप थ्री कर चुका हूँ। किसी सीजन में किया था, पता नहीं कौन से सीजन का है। तो अब ये जो मैं Highest Weapon Glory Titles का जो रिकॉर्ड बनाया हूँ ना, ये मैं हीरोइक में रह के नहीं बनाया हूँ। मैं ग्रैंड मास्टर रीजन पे चल रहा था, टॉप पचास के आसपास में रहता था पूरे रीजन पे। प्लस इसके साथ ही साथ मैं solo region kills and wins में टॉप वन पे भी चल रहा था उस टाइम पे जब मैंने ये रिकॉर्ड बनाया था। तो अब इतना सब चीज को मेंटेन करके भी मैंने एक सीजन में Highest Weapon Glory Titles का जो रिकॉर्ड बनाया है ना, उसको सबसे स्पेशल क्या चीज बनाता है मैं आपको बताऊं, वो है सोलो। मतलब कि ओनली सोलो खेल के मैंने ये रिकॉर्ड बनाया है। अब ये सब मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, अगर आप लोग देखोगे ना तो वो जो मेरा रिकॉर्ड है ना वो अभी तक कोई भी ब्रेक नहीं कर पाया है। मतलब कि ऐसा मान सकते हो कि वेपन ग्लोरी टाइटल्स के मामले में मैं अभी इंडियन रीजन का किंग हूँ, मेरे से ज़्यादा किसी ने भी एक सीज़न में नहीं किया है। लेकिन अभी के टाइम पे देखोगे ना तो इस सीज़न में मेरे पास टॉप वन का तो छोड़ो भाई, इंडिया में भी एक भी गन में मैं नहीं हूँ। तो ये जब मैंने देखा ना तो ये तो मेरे प्रोफाइल को मैच नहीं कर रहा है, ऐसा मेरे को लगा। तो मैंने सोचा कि सीज़न एंड होने से पहले मेरे को किसी भी एक गन को इंडिया पे एटलीस्ट टॉप हंड्रेड के अंदर लेके जाना है। टॉप वन तो अभी मुश्किल है। और साथ ही साथ मैं इस सीज़न अपने आईडी को ग्रैंड मास्टर भी लेके जाऊंगा बीआर रैंक में। अब ये सब कर पाऊंगा कि नहीं वो तो लास्ट में देखने वाली बात रहेगी। बाकी चलो आपको सीधा मैं एक गेम में लेके चलता हूँ। ओके, तो फाइनली यार मैच तो स्टार्ट हो चुका है इस टाइम पे। अब गेम में आगे बढ़ने से पहले ना मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। देखो अपना एक सेकंड चैनल भी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखो मिल जाएगा। वहाँ पे एक रिसेंटली में मैंने एक वीडियो अपलोड किया है, काफ़ी अच्छा वीडियो, इंपॉर्टेंट वीडियो। अगर आप सोलो में रैंक पुश करते हो और अगर आप आठ से दस किल हर मैच में नहीं कर पाते हो तो वो वाला वीडियो एक बार जाके देखना, काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगा आपके लिए। उस वाले वीडियो में मैंने ए टू जेड बताया कि किस तरह से आप सर्वाइव करके बिना रिस्क लिए हुए भी थर्ड पार्टी से बचते हुए भी आप आठ से दस किल कैसे निकाल सकते हो, ये सारा चीज़ डिटेल्स में मैंने बताया, तो वो एक बार चेक कर लेना। अब यहाँ पे मैं सीज़न आने वाला है तो पूरा पूरा अभी के टाइम पे टिप्स एंड ट्रिक्स ही आपको सोलो का मैं देने वाला हूँ। अब यहाँ पे फिलहाल तो एक बार मैं मर चुका हूँ, यहाँ पे ब्लू जोन में उतरा था मैं।
अब ये बंदा मेरे को पता नहीं भाई क्या गन था वो, किंग फिशर नाम है, अचानक से उसने मेरे को हेडशॉट ही मार दिया। अब इस टाइम पे ना आप लोग मेरे को एक चीज़ ज़रूर से कमेंट करके बताना, अभी मैंने बोला तो है कि किसी भी एक गन को मैं इंडिया पे टॉप हंड्रेड पे लेके जाने वाला हूँ करके, अब कौन सा गन है वो अभी तक मैंने चूज़ नहीं किया है, तो ज़रूर से आप लोग भी ये चीज़ मेरे को सजेस्ट कर सकते हो कि मेरे को कौन से गन को लेके जाना चाहिए इंडिया पे। और लॉन्ग रेंज का गन ही कमेंट करना, वो भी ए आर गन। अब ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आप देखोगे तो मैं ज़्यादातर फाइट लॉन्ग रेंज में ही लेता हूँ, प्लस मैं ए आर गन ही चलाता हूँ, मतलब कि राइफल ही चलाता हूँ, तो ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखते हुए कमेंट करना। ओके तो चलो अभी थोड़ा सा गेम पे फोकस करते हैं। इस टाइम पे मैं सेकंड रिवाइव होके इधर ही ब्लू जोन में उतरा हूँ। अब ऐसा जनरली मैं करता तो नहीं हूँ जब सीरियस रैंक पुश करता हूँ, तो अभी तो थोड़ा ऐसे ही मज़े मज़े में खेल रहा था इसलिए दोबारा इधर उतर गया। जब मैं सीरियस होकर रैंक पुश करता हूँ तो दोबारा एक बार जहाँ पे मरता हूँ वहाँ पे दोबारा कभी भी नहीं उतरता। फिलहाल यहाँ पे वो भगवा वाला बंदा आ चुका है जो कि ऑलरेडी एक बार मेरे को मार चुका है। ओके तो चलो ठीक है, इसको तो मैंने फिनिश कर दिया। अब यहाँ पे एक और बंदा है भाई, अच्छा हुआ मैं इधर के साइड पे आ गया। इधर एक वाल लगा के इसको लूट करता हूँ सबसे पहले तो। इसके पास कुछ अच्छा सा गन भी नहीं है भाई। ये किंग फिशर से मेरे को मारा यार फर्स्ट में, मतलब हेड शॉट ही तुक्के तुक्के में लग गया बंदे का मेरे ख्याल से। लेकिन चलो कोई बात नहीं, हमने तो बदला ले लिया है। बाकी यहाँ पे एक किल भी मेरा कंप्लीट हो चुका है, मतलब कि खाता खुल चुका है मेरा। अभी भी बहुत ज़्यादा बंदे अलाइव है, तिरालीस बंदे अलाइव है भाई। अब इधर के साइड पे मेरे को थोड़ा और लूट वगैरह करना है, फार्मस के जगह पे कोई और गन उठाना है। बाकी फार्मस भी अच्छा चलता है यार, मतलब चला के देखना अगर चलाए नहीं हो तो। तीन चिप लगा के चला के देखना भाई, इतना खतरनाक चलता है कि क्या बताऊँ। लेकिन मैं इसको इसलिए नहीं चलाता हूँ क्योंकि मेरे को थोड़ा मज़ा नहीं आता इसको ये वाला गन को चलाने में। बाकी देखते हैं अभी यहाँ पे कोई और गन अपने को मिलता है या फिर नहीं मिलता। लेकिन बंदे तो है भाई उधर के साइड पे अभी भी बंदे हैं जो कि मेरे पे उस टाइम पे फायर तो कर रहा था, जैसे ही उस बंदे को मैंने फिनिश किया उस टाइम पे। अब यहाँ पे मेरे को एक और बंदा आ गया, चलो इसको जैसे तैसे करके मार दिया। सी एस जॉड लाइव नाम है भाई इस बंदे का, सी एस वाला बंदा था क्या? इसके पास तीन लेवल का एम टेन था भाई, लिटरली इसको मैंने थॉमसन से मार दिया यार। अब ये बंदा तो इस टाइम पे एम टेन का नाम ही डुबा दिया भाई, थॉमसन से मर गया यार तीन लेवल के एम टेन पकड़ के भी। ऐसा नहीं है उसके पास स्किन नहीं था भाई, उसके पास भी वो जो मेरे पास स्किन है ना ये वाला स्किन था, अगर आपने नोटिस किया होगा तो ये मतलब ईवो स्किन था उसके पास भी एम टेन का। बाकी चलो तीन लेवल का एम टेन अभी हम चला के देखते हैं, बहुत दिन हो गया नहीं चलाया हूँ मैं। अब इधर के साइड पे एक और बंदा आ चुका है, यहाँ पे मेरे को फुट स्टेप तो आ रहा है। ओके ये बंदा, ये तो वही बंदा है भाई, इससे तीन बार फाइट हो रहा है, दो बार, एक बार ये जीता एक बार मैं जीता हूँ। ओके चलो एक और बार इसको मैंने फिनिश कर दिया। ये बंदा भाई ये तो थोड़ा अजीब हो गया है भाई, ये बंदा मेरे को एक बार मारा है इसी गेम में, और इसी गेम में मैंने इस वाले बंदे को दो बार मार दिया। अब ऐसा सीन तो मेरे साथ पहली बार हुआ है भाई कि किसी से एक ही गेम में तीन बार फाइट हुआ हो और दो बार मैंने जीता हो और या फिर दो बार सामने वाला जीता हो, एक बार मैं जीता हूँ, मतलब समझ रहे हो ना कि क्या बोल रहा हूँ। ऐसा अगर आपके साथ हुआ है तो ज़रूर से कमेंट करके बताना। बाकी चलो ठीक है, इधर लूट वगैरह मैंने और थोड़ा बहुत किया, एक चाबी वगैरह परचेस किया, देन ये वाला घर आके ओपन कर लिया। और अभी बंदे देखोगे तो 19 बंदे अलाइव है और मेरा तीन किल तो हो चुका है इस टाइम पे, और टॉप 20 में मैंने एंट्री भी मार लिया है, मतलब कि अभी के टाइम पे मेरा माइनस तो नहीं लगेगा। तो चलो यहाँ से मैंने ये वाला गन उठा लिया, तीन लेवल का स्कार, और बाकी ए आर मैगजीन मैं ऑलरेडी उधर से ही पकड़ के आया था ब्लू जोन से, तो वो चीज़ काफ़ी अच्छा है। देखो ये चीज़ आपको एक टिप देता हूँ, हो सकता है आपके पास वो अटैचमेंट का अभी के टाइम पे तो काम नहीं है, फिर भी पकड़ लो, तीन तीन लेवल का अगर मिल रहा है तो शायद कभी काम आ जाए फ्यूचर में, मतलब आगे चल के, मतलब जो ए आर मैगजीन है ना उसको मैं पकड़ के रखा था। अब यहाँ पे एक बंदा आया, इसको तो चलो मैंने फिनिश कर दिया। और जब ये वाला बंदा इधर आया ना गाड़ी लेके, तो मेरे को लगा ही था कि ये बंदा जरूर से ये वाला ड्रॉप चार्ज करने के लिए रुकेगा, इसलिए इधर के साइड पे मैं आया। अब यहाँ पे ये वाला ड्रॉप तो मैंने चार्ज कर लिया, देखता हूँ क्या गन निकलता है। Okay M two four nine X निकला है, बाकी अगर ग्रोजा एक्स रहता तो पकड़ता। इधर एक और बंदा आ गया, चलो इसको तो मैंने सोनिया बना दिया। भाई दिमित्री जला लिया भाई, कितना जल्दी बंदा रिवाइव हुआ यार, इसके पास थीवा करेक्टर है क्या? क्या बंदा है भाई, मतलब सीएस का करेक्टर इधर आके लेके खेल रहा है। बाकी ये काम तो बीआर में भी ये चीज़ काम आ सकता है। देखो कितना जल्दी वो बंदा रिवाइव हुआ यार। ओके तो चलो फिलहाल यहाँ पे मेरे को दो किल मिल चुके हैं और देखते ही देखते मेरे पाँच किल भी हो चुका है और टॉप तेरह टॉप बारह मतलब टॉप टेन आने ही वाला है, ऐसा मान सकते हो। और ये वाला ड्रॉप अभी मैं लूट के जाने वाला हूँ। लास्ट जोन में जो ड्रॉप आता है उसमें अक्सर ग्रोजा एक्स मिलता है, जो कि मेरे को चलाना पसंद है। तो उधर से मैंने ग्रोजा एक्स सच में ले लिया भाई, उधर ड्रॉप में मिला था, थोड़ा सा वीडियो का पार्ट मैंने कट कर दिया। अब यहाँ पे एल शेप के ऊपर कोई बंदा फायर कर रहा है नीचे के साइड पे, मतलब कि क्लॉक टावर के साइड पे। तो अभी के टाइम पे मेरे दिमाग में बस एक ही बात चल रहा था, ये बंदा तो उधर के साइड पे फायर कर रहा है, तो क्यों नहीं इधर से मैं पीछे से इस वाले बंदे को मारने का ट्राई करूँ। अब यहाँ पे इसको मैंने थोड़ा बहुत डैमेज दिया, बंदा जो है वाल लगा लिया। एक काम करते इसका वाल तोड़ते हैं सबसे पहले। ओके चलो ये वाला बंदा भी खत्म हो चुका है। सीएस दीपक भाई, ये वाले गेम में सीएस वाले प्लेयर ज़्यादा आए हैं क्या? दो सीएस प्लेयर को मैंने मार दिया। और अभी चलो देखते हैं कि ये बंदा आखिर किसको मार रहा था। मेरे ख्याल से इसने उसको किल तो नहीं किया, क्योंकि किल फीड में देख ही रहा था कोई भी बंदा नहीं मरा था। ओके ये रहा भाई, थोड़ा सा ही एचपी का और बच गया। अगर ये थोड़ा देर और ओपन में रह जाता ना तो ये बंदा कंफर्म है फिनिश हो जाता। अब इस टाइम पे ना इसका वुड पिकर देख के सच में मेरे को ऐसा लग रहा है कि ये बंदा सच में सीएस ही प्लेयर था, क्योंकि वुड पिकर मतलब कि वन टिप वाला प्लेयर था, ऐसा मान सकते हो। बाकी सीएस वाले ही ज़्यादातर हेडशॉट के लिए खेलते हैं बीआर में, बाकी वो प्लेयर ही रहते हैं यार हेडशॉट वाले, ज़्यादातर हेडशॉट के लिए खेलते हैं, मतलब हेडशॉट रेट बढ़ाना चाहते हैं। लेकिन अगर कोई वही मेरे जैसा प्लेयर है तो घंटा फर्क नहीं पड़ता कि किल हेडशॉट से आए या फिर बॉडी शॉट से आए, बस सामने वाला बंदा मरना चाहिए। अब इसको ही देख लो कितना बॉडी बॉडी मार के बंदे को मार दिया है, मतलब पता ही नहीं चला भाई उसको, बॉडी बॉडी मार के मैंने एक ही पल पे उसको फिनिश कर दिया। ओके एक और बंदा दिखा ये भी एक ही गोली का बच गया भाई ये बंदा तो। यहाँ पे भी इसको एक आध गोली लग जाता ना पैर पे तो वो बंदा कंफर्म फिनिश हो जाता, क्योंकि उसको इतना ज़्यादा मैंने डैमेज कर दिया। ग्रोजैक्स भाई कितना खतरनाक चलती है यार। अब यहाँ पे वो बंदा मेरे को एक शॉट एफ डब्ल्यू एम का मार देता है, जहाँ तक मेरे को लग रहा है। मतलब कि बंदे से अभी थोड़ा सा मेरे को बच के रहना पड़ेगा, क्योंकि वो ए डब्ल्यू एम चला रहा है, एक शॉट मारेगा तो मेरे को फिर से एक मेडिकेट करना पड़ेगा, क्या पता तब तक वो बंदा रस करके ही मार दे। ओके ये रहा बंदा, चलो इसको भी मैंने हेडशॉट दे के इस टाइम पे फिनिश कर दिया। इसको पता ही नहीं चला इधर पोर्टल लगा के मैं इसके पीछे आ गया था। नहीं यार, लेकिन लास्ट में इसको पता तो लग गया था, क्योंकि वो मेरे को एक शॉट मारने का ट्राई तो किया था ए डब्ल्यू एम का, हालांकि उसका शॉट जो है वो कनेक्ट नहीं हुआ फिलहाल। ओके इधर एक बंदा दिखा, चलो इसका सोनिया एक्टिव हो गया है। बाकी यहाँ से राइट से कौन मार रहा है यार, मेरा किल जाने वाला है क्या यार? ये राइट वाला बाल तोड़ रहा है भाई। चलो वो वाला बंदा तो अभी तक रिवाइव हो गया होगा। अब ये राइट वाले बंदे को मारते, आखिर ये मार तो मार कहाँ से रहा था मेरे को नहीं पता। मेरा किल चोरी हो गया है क्या? मेरे ख्याल से अभी अभी एक बंदे ने उसको मारा। ओके चलो इसको भी मैंने फिनिश कर दिया। इसी ने मेरा किल चोरी किया था, लेकिन वो बंदा ऑलरेडी रिवाइव हो गया था मेरे ख्याल से। ओके ये बंदा इधर के साइड पे है, चलो ये वाला बंदा भी फिनिश हो गया। भाई कितना देर से ये बैठा छिपा बैठा था यार, जब मैं इस पे फायर करने का ट्राई किया तब ये बंदा छिप गया, और जब किसी और से फाइट कर रहा था तब ये मेरे से फाइट करने लगा। चलो छोड़ो उसको, तो जैसे तैसे करके मैंने इजीली फिनिश कर दिया। अभी देखते हैं लास्ट वाला बंदा इधर के साइड पे आए। अब इसको मैं हेड शॉट मारूंगा भाई कैसे भी करके, मेरे को भी आता है यार हेड शॉट मारना, वो बात अलग है कि मैं मारता नहीं हूँ। चलो अभी ये पीक बस दे दे मेरे को एक बार, निकल जा भाई, बैठा हूँ यार, मार मेरे को, हेलो। ओके चलो देखो अभी मैंने मारा नहीं इसको हेडशॉट, ऐसे ही मैं मार सकता हूँ हेडशॉट, लेकिन मैं हेडशॉट के लिए खेलता नहीं हूँ, क्या पता उसका वन टेप लग जाए सामने वाले बंदे के, इसलिए बॉडी बॉडी मार के सामने वाले बंदे को फिनिश करो। और इसमें मेरे को थर्टी टू का प्लस मिला। तो फिर यही था आज का वीडियो। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।